दौलतपुरा थाना क्षेत्र के अजमेर दिल्ली हाईवे स्थित दौलतपुरा टोल प्लाजा के पास तेजाकाला की ढाणी में गुरुवार रात आए तेज अंधड़ से पशुओं के बाड़े के ऊपर से जा रही 11,000 पावर का विद्युत तार टूटकर पशुओं के ऊपर गिर गया। तार की चपेट में आ जाने से एक गाय की मौके पर ही मौत हो गई, एक भैंस झुलसकर गंभीर घायल हो गई। इस घटना से लोगों में bijli vibhagh के प्रति काफी आक्रोश है, क्योंकि बिजली के तार काफी नीचे झूल रहे थे। कई बार ढाणी वालों ने झूलते तारों के बारे में bijli vibhag को अवगत करवाया, लेकिन विभाग ने कोई एक्शन नहीं लिया, जिसके चलते यह हादसा घटित हुआ। लोगों के विरोध को देखते हुए शुक्रवार सुबह bijli vibhag के कर्मचारी मौके पर पहुंचे और लाइन ठीक करने में जुटे। वहीं घटना की सूचना पर आमेर प्रधान बद्री नारायण बागदा, आमेर मंडल अध्यक्ष सुरेश जायस रावत घटना का जायजा लिया और सरकार से मुआवजा दिलाने की बात कही। जानकारी के अनुसार पशुपालक निवासी तेजाकाला के ढाणी ओम प्रकाश शर्मा ने बताया कि हर रोज की तरह सभी पशु बाड़े में बंधे हुए थे, जहां रात को आया तेज अंधड़ के कारण पशुओं के बाड़े के ऊपर से जा रही 11,000 पावर का विद्युत तार टूटकर पशुओं के ऊपर गिर गया। तार की चपेट में आने से एक गाय की मौके पर ही मौत हो गई एवं एक भैंस झुलसकर गंभीर घायल हो गई। शर्मा ने बताया कि इस दुर्घटना में लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। वहीं बताया कि काफी दिनों से विद्युत तार काफी नीचे झूल रहे थे। इस संबंध में कई बार हमने चौप विद्युत ग्रेड और पांच नंबर विद्युत विभाग के अधिकारियों को लिखित में अवगत करवा चुके हैं, लेकिन अधिकारी इस ओर ध्यान नहीं दिए और यह हादसा घटित हो गया। हादसे के बाद घटनास्थल पर काफी लोग एकत्रित हुए और bijli vibhag के खिलाफ रोष जता रहे हैं।